जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मैं YouTube चैनल aal mix gyan sagar आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी चैत्र नवरात्रि का बहुत पावन पर्व चल रहा है। इसमें आप लोग का माता रानी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहे। मैं थोड़ा सा भी कुछ पूजा विधान में मैं थोड़ा व्यस्त हूँ, कम वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा आप लोग को नवरात्रि समय में जानकारी देने के लिए। आज मैं आप लोग को इस वीडियो में <coughs> एक जो है शरीर, अपना शरीर बांधने का एक बहुत प्रचंड और बहुत उग्र मंत्र बता रहा हूँ, जो गुरुमुखी मंत्र है या हम लोग के शाबरिक मंत्र के अंतर्गत में आता है। जो साबर मंत्र होता है वह जो है अलग होता है और हम लोग का ग्रामीण मंत्र जो होता है वो अलग होता है। ये अढ़ैया मंत्र है। अढ़ैया मंत्र और डाबर मंत्र, भर भर डाबर, ये अलग अलग विधान है। तो हम लोग को गुरु शिष्य का परंपरा के अंतर्गत में मंत्र अलग होता है, गुरु शिष्य को दिया जाता है और अदर व्यक्ति को नहीं दिया जाता है। तो जिनको जो है गुरु दीक्षा मिल चुका है मेरी तरफ से, उनको यह मंत्र सिद्ध करने योग्य नहीं है, वो स्वतः ही इसे याद करके चला सकते हैं, स्वयं सिद्ध मंत्र है। और जिनको जो है गुरु दीक्षा नहीं हुआ है वो इस नवरात्रि में इसको एक सौ आठ बार जाप करके जो सिद्ध कर लें, उसके बाद में जब भी आप प्रयोग करेंगे पुनः यह जो है बिल्कुल यह काम करेगा। इस मंत्र को सिद्धि करने के लिए कोई विशेष नहीं है, आपको चाहिए पांच अगरबत्ती, पांच अगरबत्ती आपको जला लेना है और गुरु महादेव पार्वती के नाम पे सुमरन करके गणेश सरस्वती इस सारा देवी देवता को ध्यान पूजन करके आपको पांच अगरबत्ती जला देना है और उसके बाद एक सौ आठ बार आप इसको जाप कर लेना है। जाप करने में स्वयं <clears throat> यह सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद जब भी इसको प्रयोग करना, करना है तब आप इस मंत्र पढ़ेंगे, मंत्र पढ़ने के बाद आप शरीर में फूंक मार देंगे, इनसे आपका शरीर बंद हो जाएगा। और इसको पानी से अभिमंत्रित करके यदि कहीं पे छिड़क दिया जाए तो वहाँ भी बंधित हो जाता है। इसमें घर बंधन भी किया जाता है और जहाँ पे गाय रखते हैं वहाँ भी इसको बंदिश किया जाता है और स्थान भी बंदिश किया जाता है। और कोई भी भूत प्रेत है या कुछ भी हो उसको बंदिश करते हैं। इसका परीक्षण करके जरूर देखना। इसको परीक्षण कैसे करेंगे, आपको पता कैसे चलेगा सिद्ध हो गया, तो इसको जो है आप आपके छत में, हम लोग तरह खप्पर होता है, खपरा बोलते हैं हम लोग के क्षेत्रीय भाषा में, उसको एक तोड़ लेना है आपको। तोड़ने के बाद में उसके उल्टे साइड, मतलब ऐसा रहता है, इस तरह से बना रहता है खप्पर जो छत में लगाते हैं, उसके नीचे साइड में लिखना है आपको। लिख करके इस मंत्र को लिखना है, या फिर आप वहाँ पे एक स्वास्तिक का निशान बना देंगे। स्वास्तिक निशान बनाने के बाद तो जो मंत्र मैं अब आगे बताऊंगा उस मंत्र को तीन बार पढ़ के फूंक मार देना है। फूंक मारने के बाद में इसको आपके जहाँ सोते हैं उसके बगल में इसको रख देना और उसमें तीन या फिर पांच अगरबत्ती जला कर रख देना।
यह माँ चंडी के मंत्र है और बहुत प्रभावशाली है। जब यह पढ़ लोगे उसके बाद सो जाओगे तो स्वतः ही आपको माता रानी का आपको संदेश बिल्कुल आपको पता चल जाएगा स्वप्न के माध्यम से। आपका शरीर अलग महसूस होगा, कोई आ रहा है नहीं आ रहा है, बिल्कुल सटीक है, इसमें किसी प्रकार का कोई संशय नहीं है। जब इसको प्रयोग करोगे तब आपको पता चलेगा ये शरीर बंधन है, किसी प्रकार का इसमें नुकसान नहीं है, ये जनहित के लिए है। और इस मंत्र को आप नवरात्रि के नौवें दिन में, दिन में या फिर रात में किसी भी टाइम आप इसको सिद्ध कर सकते हो। सिद्ध करने के लिए एक नारियल रख देना, पांच अगरबत्ती और होम धूप पूजा करके इसको एक सौ आठ बार जप करके सिद्ध कर लेना, फिर यह स्वतः ही काम करेगा। अब बात करते हैं इसका मंत्र का। तो मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा और उसके बाद में उसको आप याद कर लेना, लिख लेना, जिनसे आपको पता चले। विधि विधान जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप उसको जान सको।
अंग बांधो तन बांधो, तन के बांधो कई कहेल के डकरी बांधो, माता के खप्पर बांधो, आगे बांधो देवी चंडी, पीछे भूत प्रेत, अहो तन बंधा जा, काकर बांधे मोर बांधे मोर गुरु कौन महादेव पार्वती के बांधे से बंधा जा।
तो इस तरह यह मंत्र है। इस मंत्र को जो है आप जप कर सिद्ध कर लें और जन ही जन कल्याण करें। मैं फिर इसी तरह से आपको जानकारी ग्रामीण मंत्रों और साधनाओं के बारे में जानकारी देता हूँ इस चैनल में। आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल बेल आइकन उसको प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक्स, जय महाकाल।